नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप जुड़ चुके हैं Live Bihar के साथ। rrb ntpc result को रिवाइज कराने के लिए 24 जनवरी को अभ्यर्थियों का एक बड़ा हुजूम राजेंद्र नगर टर्मिनल पटना पहुंचा था। कई मांगे अभ्यर्थियों द्वारा अपने इस आंदोलन में रखी गई, लेकिन भीड़ को तितर बितर करने के लिए पटना पुलिस ने उन अभ्यर्थियों पर रात को लाठीचार्ज किया और उसके बाद उसमें 4 छात्र हिरासत में ले लिए गए थे। उन छात्रों के लिए कोई राहत की खबर नहीं है क्योंकि उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी गई है, यानी अभी वो जेल में ही रहेंगे। लेकिन जो 6 शिक्षक थे जिन पर 25 जनवरी को मुकदमा दर्ज करा दिया गया, उन शिक्षकों को भी अब नोटिस भेजने की तैयारी की जा रही है। आपको बता दें कि rrb ntpc के नतीजे में गड़बड़ी का आरोप लगाकर राजेंद्र नगर टर्मिनल व उसके आसपास के इलाके में हंगामा कराने के मामले में आरोपित बनाए तमाम शिक्षकों की पहचान करने के बाद उन सभी को नोटिस भेजने की तैयारी की जा रही है। इसे लेकर पत्रकार नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज हुई है और 4 छात्रों को जेल भी भेज दिया गया है। दर्ज प्राथमिकी में Khan sir, SK Jha, Gopal Verma, Amarnath Kumar, Naveen Kumar और गगन प्रताप को नामजद आरोपी बनाया गया है। इन सभी शिक्षकों पर छात्रों को भड़काने का आरोप है। पुलिस इन सभी शिक्षकों की पहचान करने के बाद मंगलवार को उन्हें नोटिस भेजने की तैयारी में है। पत्रकार नगर थानाध्यक्ष मनोरंजन भारती के अनुसार शिक्षकों को नोटिस देकर थाने पर बुलाया जाएगा और उनका पक्ष लिया जाएगा। राजेंद्र नगर टर्मिनल पर हुए हंगामा के बाद वहां के जीआरपी में भी मामला दर्ज किया गया था। जीआरपी भी जेल भेजे गए छात्रों को अपने यहां दर्ज केस में रिमांड करेगी। पटना के अपर मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी आदित्य कुमार सिंह की अदालत ने सोमवार को रेलवे परीक्षा परिणाम को लेकर राजेंद्र नगर टर्मिनल पर सरकारी संपत्ति को क्षति पहुंचाने के मामले में 4 युवकों की जमानत आवेदन को खारिज कर दिया। जिनकी जमानत खारिज की गई उनमें राजन कुमार, किशन कुमार, विक्रम कुमार व रोहित कुमार शामिल हैं। ये मामला पत्रकार नगर थाना में दिनांक 25 जनवरी को Khan Sir समेत 17 लोगों के खिलाफ दर्ज किया गया है, जिन पर सरकारी संपत्ति को क्षति पहुंचाने पर मामला दर्ज हुआ है। तो बड़ी खबर उन शिक्षकों के लिए यह है कि आज उन्हें नोटिस भेजा जाएगा और बुरी खबर उन छात्रों के लिए जो पुलिस के हिरासत में है, क्योंकि उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी गई। बिहार के तमाम बड़े बड़े नेताओं द्वारा कई प्रकार के दावे किए गए थे। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने खुद वीडियो बनाकर कहा था कि Khan Sir समेत जितने भी शिक्षक हैं और जितने भी छात्र पुलिस हिरासत में हैं, जिन पर मुकदमा हुआ है, उनके मुकदमे को वापस लिया जाना चाहिए। यहां तक कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और वर्तमान बीजेपी के राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने भी वीडियो बनाकर कहा था कि इन शिक्षकों और छात्रों पर कोई दमनात्मक कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये छात्र अभी भी पुलिस हिरासत में है और इन छात्रों में आपको बता दें कि कुछ ऐसे छात्र हैं जिनका रिजल्ट rrb ntpc में हुआ है और पुलिस हिरासत में रहने के कारण एक छात्र का सीजीएल मेंस की परीक्षा भी जो 29 जनवरी को होनी थी वो छूट गई है। और बताइए कि इसके जिम्मेदार क्या ये नेता नहीं होंगे जिन्होंने आंदोलन को रोकने के लिए बड़ी बड़ी बातें कही, लेकिन अब जब छात्रों ने उनकी बातों को मान लिया और उसके बाद आंदोलन रोक दिया तो उन छात्रों को न्याय कहाँ मिला जो पुलिस हिरासत में है। आखिर जब ये नेता वादा और दावा करते हैं तो क्या सोच समझ कर करते हैं? क्या छात्रों के सामने ये केवल जुमलेबाजी करते हैं? लगता यही है, क्योंकि इनके सारे दावे फेल हो गए, जमानत तक छात्रों को नहीं मिली और अब ये छात्र अब अपर कोर्ट में जाएंगे जमानत के लिए, लेकिन इनके गार्जियन का कहना है कि दाग तो हमारे बच्चों पर लग गया है, बड़े सपनों के साथ बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां निभाने का हमने सपना इन अपने बेटों से देखा था, लेकिन इस दाग की वजह से अब तो वो मेरिट में भी नहीं आएगा। उनका यही कहना है कि सरकार इस मुकदमे को वापस ले, लेकिन अभी तक छात्रों पर किए मुकदमे को सरकार ने वापस नहीं लिया। अब ये मामला कोर्ट में चला गया है, अब ये कोर्ट डिसाइड करेगा कि इन छात्रों को जो इन पर मुकदमे किए गए हैं क्या वो गलत हैं या सही हैं। अब छात्रों की स्थितियां तो खराब हुई ही, शिक्षकों जो 6 शिक्षकों पर मुकदमे हुए हैं उन्हें भी नोटिस भेजा जाएगा ताकि वो अपना पक्ष थाने में रख सके। लेकिन सबसे जो खराब परिस्थितियां उत्पन्न हुई है इन गिरफ्तार छात्रों के लिए उत्पन्न हुई है, क्योंकि अब ये मामला कोर्ट में जा पहुंचा है। कोर्ट को अब डिसीजन लेना है कि क्या कुछ होगा। बड़े बड़े दावे करने वाले नेता अब दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि छात्रों ने अपना आंदोलन रोक दिया और आंदोलन रोकने के बाद ये गिरफ्तार छात्र अभी भी पुलिस हिरासत में हैं, ये अभी भी जेल में रहेंगे। अब बारी शिक्षकों की है, वो थाने में जाएंगे, अपना पक्ष रखेंगे, उसके बाद क्या कुछ होगा वो भी अपडेट हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।